सद्‌गुरु, आजकल हम देखते हैं कि कई सारे यंगस्टर्स रिलेशनशिप्स में हैं, तो सभी के सामने प्यार जताना यंगस्टर्स के बीच काफ़ी कॉमन और पॉपुलर है। और हमारे लिए दूसरों के सामने अपने दोस्तों को गले लगाना या अपने साथी को चूमना बहुत ही आम बात है। लेकिन अगर हम पिछली पीढ़ी की बात करें तो वे इसे अश्लील मानते हैं। तो ये बहुत अजीब बात है कि प्यार से कोई बुरा कैसे मान सकता है। तो मेरा सवाल ये है कि आप किसके नज़रिए का समर्थन करते हैं, युवा पीढ़ी का या अपनी पीढ़ी का?
आपको ऐसा क्यों लगा कि आप मुझसे जवान हैं? नहीं नहीं, मैं नहीं मानता कि आप मुझसे जवान हैं।
So,
तो इस सवाल के कई पहलू हैं। आपने कहा कि आजकल यंगस्टर्स रिलेशनशिप्स में हैं। दुर्भाग्य से आप ऐसे मुकाम पर पहुँच गए हैं जहाँ आपको लगता है कि रिश्ते का मतलब है शरीर पर आधारित होना, उसमें शरीर का कुछ हिस्सा शामिल होना चाहिए। शरीर हमारे जीवन का एक हिस्सा है, मगर दूसरे जीवों के मुकाबले इंसान होने का महत्व यह है कि वो पूरी तरह सिर्फ शरीर ही हैं। हमारे लिए शरीर सिर्फ एक हिस्सा है, हमारे दूसरे आयाम भी हैं। हमारे पास बुद्धि है, भावनाएँ हैं और एक दूसरे आयाम की जागरूकता भी है।
biology is only one part of us.
शरीर हमारा सिर्फ एक हिस्सा है। अगर कोई केंचुआ कहे कि मेरा किसी से रिश्ता है और दोनों एक दूसरे से चिपक जाएँ तो मैं समझ सकता हूँ। लेकिन जब एक इंसान कहता है कि मेरा किसी से रिश्ता है तो वो एक दोस्त हो सकता है, भाई हो सकता है, बहन हो सकती है, कई दूसरे रिश्ते हो सकते हैं और शारीरिक रिश्ते भी हो सकते हैं। तो रिलेशनशिप शब्द का इस्तेमाल सिर्फ शारीरिक रिश्तों के लिए करना दरअसल ऐसा इसीलिए हो रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं अनजाने में शायद इंटरनेट के कारण आप अमेरिका के गुलाम हो गए हैं। यह सब अमेरिका में शुरू हुआ। रिश्ते का मतलब है कि उसे ऑपोजिट सेक्स या कुछ सेक्सुअल ही होना चाहिए।
Why can't you hold relationships of other kind? Hello?
क्यों आप दूसरी तरह के रिश्ते क्यों नहीं बना सकते? क्या हम इसके काबिल नहीं हैं? क्या हम लोगों के साथ करीबी और गहरे रिश्ते नहीं बना सकते, उनके शरीर को पुचकारे बिना? बना सकते हैं या नहीं? शरीर इंसान होने का सबसे अहम पहलू नहीं है। शरीर है, यह कोई ऐसी चीज नहीं है जिसे आप छुपा सकें, वो निश्चित रूप से मौजूद है, मगर वो इंसान होने का सबसे ताकतवर पहलू नहीं है। दूसरे जीवों में वो है। एक इंसान के लिए हम जो हैं उसका सबसे महत्वपूर्ण पहलू है हमारी समझ, हमारी भावना, हमारी जागरूकता। ये बड़ी चीजें हैं। शरीर बस उसका एक हिस्सा है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप शरीर को अनदेखा कीजिए, शरीर मौजूद है। जब आप कहते हैं यंगस्टर्स, तो आप उन लोगों की बातें कर रहे हैं जिनकी बुद्धि को उनके हॉर्मोन्स ने हाईजैक कर लिया है। जब आप दस साल के थे, आपने लोगों को देखा, हर कोई ठीक ठाक था, वो ठीक लगते थे। आप चौदह पंद्रह के हुए, आपने उन्हें देखा, उनके शरीर का हर उभार अचानक अपने आप में एक दुनिया बन गया। है कि नहीं? आपको थोड़ा और इंतज़ार करना होगा, जब हॉर्मोन्स का असर कम होता है। फिर आप लोगों को देखिए, वो फिर से सामान्य लगने लगते हैं।
So,
तो ये सही और गलत का सवाल नहीं है, ये नैतिकता का सवाल नहीं है,
it is just a question of priority.
ये बस प्रायोरिटी का सवाल है। आप किस तरह की प्रायोरिटी देना चाहते हैं अपनी शारीरिक मजबूरियों को? दिल्ली में अभी अभी जब मैं आपके कॉलेज आ रहा था, कोई वहाँ मेन रोड पर खड़े होकर पेशाब कर रहा था। जब उसका मन होता है वो कर लेता है। क्या समस्या है? हेलो, कोई समस्या है? कोई समस्या नहीं, क्योंकि जब आप चाहें जो चाहे वो करते हैं और आपको लगता है कि आपका अधिकार है, उसे भी ऐसे ही लगता है। जब उसका मन होता है वो सड़क पर पेशाब कर लेता है।
What's wrong? Dogs are doing
गलत क्या है? कुत्ते कर रहे हैं, गधे कर रहे हैं, हर कोई कर रहा है। Be natural. आप इसी फिलॉसफी की बात कर रहे हैं। मैं कह रहा हूँ, रिश्तों में एक पवित्रता होती है, खासकर शरीर पर आधारित रिश्तों में। अगर आप उस पवित्रता को कायम नहीं रखते तो वो कुछ समय के बाद निश्चित रूप से अश्लीलता बन जाएगा। तो कोई आपसे पहले से इसे देख रहा है कि अगर आप इस दिशा में बढ़ते रहे तो कल कुछ और होगा। इसका मतलब नैतिक पाखंडी होना नहीं है, नहीं, लेकिन अगर आप उस पवित्रता को कायम नहीं रखते तो बाद में आपको पछतावा होगा कि रिश्ते कैसे रूप ले लेते हैं, बाद में वो आपके जीवन में कितना दर्द ला सकते हैं, ये आप देखेंगे। आप पिछली पीढ़ी की बात कर रहे हैं, मैं उस पीढ़ी का नहीं हूँ, न ही मैं आपकी पीढ़ी का हूँ, मैं आने वाली पीढ़ियों का हूँ, इसलिए मैं ऐसा हूँ। आप जिस पिछली पीढ़ी की बात कर रहे हैं वो पीढ़ी आई थी आजादी के तुरंत बाद। आपको उनकी हकीकत समझनी चाहिए। वो एक लंबे समय तक गुलाम देश के रूप में रहे। कुछ लोग लड़े, कुछ लोग छिपते रहे। जो भी हो, नैतिकता की उनकी धारणाएँ दरअसल उनके मालिकों की थी। वो अंग्रेजों के पाखंड को अपने भीतर ढोते रहे। सही के बारे में उनका नजरिया ये है कि उन्हें हर समय सीधी जैकेट में रहना है। आपको उसे मानने की जरूरत नहीं है, न ही उसकी प्रतिक्रिया में कुछ मूर्खतापूर्ण करने की जरूरत है। आपको अपना जीवन समझदारी से चलाना चाहिए।
Your life in such a way.
आपको अपना जीवन इस तरह चलाना चाहिए कि ये जीवन भर आपके लिए काम करे। आप आज कुछ उल्टा सीधा करते हैं और कल उसकी कीमत चुकानी पड़ सकती है। तो आप अच्छी तरह सोचते क्यों नहीं कि क्या करना सबसे बेहतर होगा, क्या करें और कितना करें? हम्म है ना? मुझे किस चीज़ को कितना करना चाहिए, कितना शरीर, कितनी बुद्धि, कितनी भावना, कितनी जागरूकता। आपको अपने जीवन में तय करना चाहिए कि कौन सी चीज़ सबसे अहम होगी। आप उस हिसाब से अपना जीवन चलाइए। अगर किसी को पसंद नहीं है तो वो ना देखें।